ये पांच देश मिलकर लगाएंगे वन्यजीव तस्करी पर रोक। अंतर्राष्ट्रीय वन्यजीव तस्करों की अब खैर नहीं है। आपराधिक खुफिया जानकारी साझा करके और उनके वित्तीय नेटवर्क को तोड़ने समेत कई मुद्दों पर इंटरपोल चैनलों के इस्तेमाल कर समन्वित कार्रवाई की भारत, बांग्लादेश, थाईलैंड, मलेशिया और इंडोनेशिया की योजना बनाई है। विदेशी प्रजातियों की तस्करी को रोकने के लिए आयोजित सीबीआई और इंटरपोल की दो दिवसीय क्षेत्रीय जांच और विश्लेषणात्मक मामले की बैठक के दौरान विदेशी वन्य जीवों के तस्करों द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले तौर तरीकों पर विचार विमर्श किया गया। अधिकारियों ने कहा कि हमें पता चला है कि अफ्रीका से दक्षिण पूर्व एशिया और फिर भारत और चीन तक विदेशी वन्यजीवों की तस्करी के लिए हवाई कार्गो का तस्कर इस्तेमाल करते हैं। मलेशिया और इंडोनेशिया से थाईलैंड और म्यांमार के साथ भूमि सीमाओं के माध्यम से चीन तक, मलेशिया से सांप, कछुए और इगुआना जैसे सरीसृपों को थाईलैंड और फिर भारत ले जाया जाता है। उन्होंने कहा, म्यांमार के साथ भूमि सीमाओं का इस्तेमाल करके थाईलैंड से भारत तक ये खेल चलता है। अधिकारियों ने कहा कि 2022 में कई एजेंसियों द्वारा भारत में हुलॉक गिब्बन, विदेशी कछुए, छिपकली, ऊदबिलाव, मूर मैकक्वेस, बौना नेवला, पिग्मी मार्मोसेट, डस्की लीफ बंदर और बॉल अजगर समेत 50 से अधिक जब्ती की गईं। Pm modi ने dwarka नगरी के किए दर्शन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुजरात के दौरे पर हैं। अपने दौरे के तहत प्रधानमंत्री ने द्वारकाधीश मंदिर में पूजा अर्चना की, साथ ही समुद्र में डूबी प्राचीन dwarka नगरी के भी दर्शन किए। dwarka नगरी के दर्शन के बाद Pm modi ने कहा कि ये सिर्फ समुद्र में एक डुबकी नहीं थी, बल्कि समय यात्रा थी। प्रधानमंत्री ने कहा कि पानी में डूबी dwarka नगरी में प्रार्थना करना अलौकिक अनुभव रहा। मुझे आध्यात्मिक वैभव और शाश्वत भक्ति के एक प्राचीन युग से जुड़ाव महसूस हुआ। भगवान श्री कृष्ण हम सभी को आशीर्वाद दें। प्रधानमंत्री ने कहा, dwarka नगरी के दर्शन से भारत की आध्यात्मिक और ऐतिहासिक जड़ों का दुर्लभ और गहरा संबंध अनुभव हुआ। dwarka नगरी भगवान श्री कृष्ण से जुड़ी हुई है और कभी भव्यता और समृद्धि का केंद्र थी। प्रधानमंत्री ने कहा, यह सिर्फ पानी में एक डुबकी ही नहीं थी, बल्कि समय यात्रा थी, जो नगरी के गौरवशाली अतीत और हिंदू धर्म के सबसे प्रतिष्ठित देवताओं में से एक के साथ इसके जुड़ाव को दर्शाती है। प्रधानमंत्री ने आस्था के तहत dwarka नगरी को मोर पंख भी अर्पित किए। प्रधानमंत्री मोदी ने बाद में dwarka में एक जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि आज जो मैंने अनुभव किया वो हमेशा मेरे साथ रहेगा।
28 फरवरी को मिलेगी किसानों को सोलहवीं किस्त। 15 नवंबर 2023 को बिरसा मुंडा की जयंती के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने pm kisan सम्मान निधि योजना की पंद्रहवीं किस्त को जारी किया था। पंद्रहवीं किस्त के मिलने के बाद से देश भर के करोड़ों किसानों को सोलहवीं किस्त का इंतजार था। किसानों का इंतजार अब खत्म हो गया है। भारत सरकार प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की सोलहवीं किस्त 28 फरवरी 2024 को ट्रांसफर करने जा रही है। pm kisan पोर्टल पर pm kisan सम्मान निधि योजना की सोलहवीं किस्त को जारी करने को लेकर ऐलान कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि देश में ऐसे किसानों की संख्या काफी अधिक है जो गलत ढंग से योजना का लाभ उठा रहे हैं। ऐसे में सरकार गलत ढंग से इस योजना का लाभ उठा रहे किसानों के प्रति काफी सख्त है। वे किसान जिन्होंने प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में अभी तक अपनी ई केवाईसी नहीं कराई है, उनके खाते में योजना की सोलहवीं किस्त के पैसे नहीं आएंगे। इसके अलावा वे किसान जिन्होंने योजना में अभी तक अपने भूलेखों का सत्यापन नहीं कराया है, उन किसानों के खाते में भी सोलहवीं किस्त के पैसे ट्रांसफर नहीं होंगे। पटाखा फैक्ट्री में विस्फोट, चार की मौत, दर्जन भर लोग घायल। कोखराज थाना क्षेत्र में भरवारी कस्बे के वार्ड नंबर तेईस में एक पटाखा फैक्ट्री में रविवार को सुबह करीब 11 बजे विस्फोट हो गया। इसमें चार लोगों की मौत हो गई, जबकि दर्जन भर से अधिक लोग झुलस गए हैं। मौके पर दमकल की गाड़ियां पहुंच गई हैं। विस्फोट इतना जबरदस्त था कि इसकी आवाज कई किलोमीटर दूर तक सुनाई दी। एसपी ब्रिजेश श्रीवास्तव ने चार लोगों के मौत होने की पुष्टि की है। विस्फोट के बाद आग लग गई। चार लोगों के मौत और 18 लोगों के फंसे होने की सूचना है। राहत और बचाव कार्य में पुलिस और फायर ब्रिगेड के लोग जुट गए हैं। पटाखे के टुकड़े कई किलोमीटर दूर तक उड़कर पहुंच गए हैं। घटना भरवारी के खलीलाबाद इलाके में स्थित पटाखा फैक्ट्री में हुई है। शिव नारायण पटेल और फैक्ट्री मालिक शाहिद अली पुत्र शराफत अली के बाद तीसरे मृतक की पहचान हो गई है। तीसरे मृतक की पहचान शिवकांत पुत्र राम भवन निवासी अम्भा के रूप में की गई। फैक्ट्री में काम करने वाले जयचंद के परिजन भी मौके पर पहुंच गए हैं। पटाखा फैक्ट्री खलीलाबाद के रहने वाले शराफत अली की बताई जा रही है। शराफत अली न्यू रंगोली फायरवर्क्स के नाम से पटाखा फैक्ट्री चलाते। हादसे में फैक्ट्री मालिक शराफ के एक बेटे के भी मौत की सूचना मिल रही है। Fact finding team को पुलिस ने किया गिरफ्तार। संदेश खाली में पीड़ितों से मिलने के लिए Fact finding team बंगाल दौरे पर थी, लेकिन पुलिस ने टीम को संदेश खाली पहुंचने से पहले ही रोक दिया। इसके विरोध में Fact finding team विरोध में वहीं पर धरने पर बैठ गई। हंगामे के बाद पुलिस ने टीम के सभी सदस्यों को गिरफ्तार कर लिया। छह सदस्यीय Fact finding team का नेतृत्व पटना हाई कोर्ट के पूर्व chief justice L Narasimha Reddy कर रहे हैं। पुलिस ने संदेश खाली में धारा 144 लागू होने का हवाला देकर Fact finding को रोका। पुलिस ने टीम को भोजेरहाट इलाके में रोका।
और फिर हंगामे के बाद वहीं से गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तारी के बाद Fact Finding Team के सदस्यों को कोलकाता के पीएचक्यू लाल बाजार पुलिस स्टेशन लाया गया। संदेश खाली में पीड़ितों से मिलने के लिए Fact Finding Team बंगाल दौरे पर थी, लेकिन पुलिस ने टीम को संदेश खाली पहुंचने से पहले ही रोक दिया। इसके विरोध में Fact Finding Team विरोध में वहीं पर धरने पर बैठ गई। हंगामे के बाद पुलिस ने टीम के सभी सदस्यों को गिरफ्तार कर लिया। टीम की सदस्य चारुवली खन्ना ने पुलिस द्वारा उन्हें रोके जाने पर कहा कि हम संदेश खाली जा रहे थे, लेकिन हमें रोक दिया गया। Liver transplant के लिए डॉक्टरों की टीम को किया एयरलिफ्ट। भारतीय वायुसेना ने बताया कि 23 फरवरी को अधिकारियों को शॉर्ट नोटिस मिला कि आर्मी हॉस्पिटल के डॉक्टरों की एक टीम को पुणे से दिल्ली ले जाना है। उनके पास liver था, जिसे समय पर पहुंचाया जाना था। भारत की वायुसेना हमेशा ही देश और लोगों की मदद के लिए आगे रहती है। इसे में एक बार फिर भारतीय वायुसेना की बहादुरी सामने आई है। दरअसल शुक्रवार को वायुसेना के अधिकारियों ने बिना समय गंवाए तुरंत आर्मी हॉस्पिटल के डॉक्टरों की एक टीम को पुणे से दिल्ली पहुंचाया, जिससे एक पूर्व सैनिक की जान बचाई जा सकी। भारतीय वायुसेना ने बताया कि 23 फरवरी की रात को अधिकारियों को शॉर्ट नोटिस मिला कि आर्मी हॉस्पिटल के डॉक्टरों की एक टीम को पुणे से दिल्ली ले जाना है। उनके पास liver था, जिसे समय पर पहुंचाया जाना था। डोर्नियर विमान ने आदेश मिलते ही तुरंत उड़ान भर दी। इससे समय पर अस्पताल liver पहुंच गया और प्रत्यारोपण सर्जरी की गई। इससे एक पूर्व सैनिक के जीवन को बचाया जा सका। हिरासत में महिलाओं के साथ हो रहा दुर्व्यवहार। महिलाओं के प्रति अपराधों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। सरकार महिलाओं की सुरक्षा को लेकर लाख दावे करती है, लेकिन फिर भी अपराधियों के दिल में कोई भी खौफ घर नहीं कर सका। खौफ होगा भी कैसे, जब अपराधियों को सजा देने वाले भी गुनहगार हों। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो एनसीआरबी ने चौंकाने वाले आंकड़े जारी किए हैं। इसके आंकड़ों से पता चलता है कि 2017 से 2022 के बीच हिरासत में दुष्कर्म के 270 से अधिक मामले दर्ज किए गए। एनसीआरबी के आंकड़ों के अनुसार अपराधियों में पुलिसकर्मी, लोक सेवक, सशस्त्र बलों के सदस्य के अलावा जेलों, सुधार गृहों, हिरासत स्थलों एवं अस्पतालों के कर्मचारी भी शामिल हैं। बहेड़ी। मुंबई की एक युवती ने एक युवक पर उसको प्रेमजाल में फंसाकर शादी करने का वादा कर दूसरी युवती से शादी करने का आरोप लगाया है। प्रेमी की दूसरी शादी का पता लगने पर युवती उसके घर पहुंच गई और उससे शादी करने की जिद पर अड़ गई। युवती के घर पहुंचने पर युवक के घर वालों ने उसे घर से भगा दिया, जिस पर वह थाने में जाकर बैठ गई। मुंबई की एक युवती का कहना है कि बहेड़ी का एक युवक मुंबई की एक फैक्ट्री में हेल्पर का काम करता था। वह भी उस फैक्ट्री के सामने दूसरी फैक्ट्री में काम करती थी। इसी दौरान दोनों के बीच बातचीत शुरू हो गई और फिर उन दोनों के बीच प्रेम प्रसंग हो गया। इसके कुछ समय बाद युवक अपने घर आ गया और अपना मोबाइल बंद कर लिया। बताया जाता है कि करीब पंद्रह दिन पूर्व युवती प्रेमी की फैक्ट्री पहुंच गई और प्रेमी के घर का पता लेकर प्रेमी के घर आ गई। जब युवती मुंबई से यहां पहुंची तो उसे पता लगा कि उसके प्रेमी ने करीब एक साल पूर्व किसी और युवती से शादी कर ली है और उसका एक बच्चा भी है। फिलहाल युवती थाने पहुंच गई और मामले की शिकायत पुलिस से की। खबर उत्तर प्रदेश के जनपद अमरोहा से है। मुरादाबाद से चलकर अमरोहा पहुंची कांग्रेस की Bharat Jodo Nyay Yatra में कांग्रेस नेता दोनों बहन भाई rahul gandhi व प्रियंका गांधी के साथ अमरोहा मौजूदा सांसद दानिश अली भी कांग्रेस की यात्रा में शामिल हुए। तो वहीं यात्रा के दौरान rahul gandhi की कार में सवार सांसद दानिश अली का अमरोहा के कैलसा मार्ग पर जमकर विरोध हुआ, जिसमें लोगों ने राहुल तुमसे प्यार है, दानिश पाँच साल से फरार है के बैनर दिखाए और नारेबाजी भी की। और Bharat Jodo Nyay Yatra अमरोहा पहुंचने पर rahul gandhi ने रविदास जयंती के मौके पर अमरोहा में रविदास की मूर्ति पर माल्यार्पण किया, जिसमें बड़ी संख्या में rahul gandhi व प्रियंका गांधी को लोग देखने पहुंचे। लोगों ने rahul gandhi व प्रियंका गांधी का अमरोहा गांधी मूर्ति चौराहे पर स्वागत किया और साथ में प्रदेश महासचिव सचिन चौधरी, सांसद दानिश भी अली साथ रहे। उसके बाद Bharat Jodo Nyay Yatra अमरोहा से संभल के लिए रवाना हो गई। मामूली विवाद में चली गोली। उत्तर प्रदेश के जनपद अमरोहा के थाना नौगांवा सादात क्षेत्र के गांव सुल्तानपुर में खेत पर काम कर रहे युवक पर गांव के ही दबंगों ने चलाई गोली। युवक बाल बाल बचा, थाने में दी तहरीर। बता दें कि पूरा मामला थाना नौगांवा सादात क्षेत्र के गांव सुल्तानपुर का है, जहां पर रियाजुद्दीन नाम का युवक अपने खेत में पेड़ लगा रहा था। तभी पास के खेत वाले इकट्ठा होकर आए और युवक के साथ मारपीट करते हुए तमंचे से फायर कर दिया, जिससे युवक बाल बाल बच गया। फायर की आवाज सुनकर गांव में हड़कंप मच गया। पीड़ित ने थाने में पहुंचकर तहरीर दी।